अगला प्रोड़क है हमारा और्थोडोग घुटने से रिलेटेड अगर किसी को समस्या है और्थोडोग घुटने से रिलेटेड अगर किसी को समस्या है और्थोडोग घुटने से रिलेटेड अगर कोई भी समस्या है उसमें क्या इस्तमाल कराएंगे और्थोडोग घुटन समस्या हमारे खाने पीने में होने वाले गड़वडियों के वज़ा से आ रही है किसे आती है खाने पीने में जो डिसॉडर होते है उसकी वज़ा से आती या तो आपकी बोड़ी में लैक्टिक एसिड की डिपोजिशन बढ़ जाती है या uric acid की deposition बढ़ जाती है और महिलाओं में progestron, hormone की deposition बढ़ जाने की वज़से भी गुटने में दर्द होती है हमारे जहां भी जोड हैं हर जगा उपर वाले में grease डाल के रखा है जिसको sanival fluid बोलते हैं लेकिन हम बात करें वो greasy जैसे grease होता है तो grease रहने के बाद कोई भी हटी उपर नीचे करने में दर्द नहीं होता है वो अराम से जैसे बेरिंग में grease कैसे लगा देते हैं तो घूमता है तो आवाज नहीं आती अब ग्रीस कमजोर हो जाए तो उसमें आवाज आने लगता है होता है नहीं होता है और अगर आपको देखना है न तो आप लोग अपने कोई पूरानी जो खटारा साइकल हो उसमें ट्राइ करने पैर को पैंडल माते हैं तो एक बार ऐसे मारे अटटियों इधर से मारे रख्टियों ऐसे करता है एक चिप से आ जाती है ना तो गृस की कमजोरी के कारणा आती है तो हमारी बोड़ि में बिचर यह ग्रिस सुक जाता है तो हम घ़ा को हिलातेद फेर को मोड़ते हैं इसको फोलड करते हैं तो हड़ी जो होता है दोनों हड़ी में घरसन होती है रगण होती है उसकी वज़ा से भ्यांकर दर्द होता है और रियल में जो घुटने की जो दर्द होती है या हड़ीों की जो दर्द होता है बहुत ही पिनफुल दर्द होता है ये बहुत ही पिनफुल दर्द होता है कई ज फिल्टर जो नहीं लगाते हैं, उसकी वज़त से जो पानी होता है, पानी में बहुत सारे chemicals ऐसे हैं, खास करके आर्सेनीक की बेगर है कि अगर बहुत ज़्यादा आपके पानी में मिस्टरन होगा तो यह घुटने का दर्ध बहुत जल्दी आयाता है, समभी मारा है, तो किसी किसी को अगर hideous related कोई problem हो, घुटने का कोई दर्द हो, arthritis की समस्या हो, कमर में दर्द रहता हो, कोई बोले gas के कारण कमर में दर्द होता है, तो ऐसे cases में हमके क्या recommend करना चाहिए? ortho dog, क्या recommend कर सकते हैं? ortho dog recommend कर सकते हैं, ortho dog उनको use करना चाहिए, ऐसे cases में ortho dog use करने से बहुत अच्छे result आते हैं, ortho dog इस्तमाल करने का तरीका क्या है? खाने के एग घंटे बाद 20 ml दो टाइम, इस्तमाल कैसे करना है? तो 7 ml गुंगुना पानी ले ले लेना और उसमें 20 ml ortho dog डलना है, 6 ml गुंगुना पानी में 20 ml ortho dog मिलाके और चाय जैसे सीप करते हुए पीना है, कैसे पीना है? चाय जैसे सीप करते हुए, जैसे चाय आप सीप करके पीते हैं, वैसे चाय जैसे सीप करते हुए आपको पीना है ortho dog ले सकते हैं? लेकिन ortho dog के साथ दो ऐसे product हैं, जिसको अग और्थो डॉग में अगर आप थंडर व्लाश और नोनी किसी एक के साथ अगर आप देते हैं तो इसमें रिजर्ट बहुत अच्छे आते हैं हमेशा याद रखिए जो घुटने में दर्द या अथ्राइटिस के जो पेसेंट आपके सामने हैं या किसी कमर में दर्द हो अगर वाले या किसी का हड़ी टेड़ा हो गया ऐसे जितने भी केसेस हैं इसमें ज्यादा तर प्रॉलम स्टिफनेस के चलते बहुत हाड दर्द होता है उसके जलते बहुत जादा पेसेंट परिसान रहते हैं लोग जादा परिसान होते हैं ऐसे में डाइट या आपकी जो प्रिस्क्रिप्स न होने चीह जो आप और आयरुवेदी की जो अनको आप सप्रियमेंट दे रहे हैं उसमें स्प्रीमेंट देनी जलूरी होतें इसलिए थंडर विलास क्या करता है इंटरनल एनर्जी और स्टेम्रा उसमें सीला जिट डाला हुआ है जो कि गुटने के धर्द के लिए राम बान माना जाता है नोनी भी एक पावर देता है और एंटी ओक्सिडेंट प्रोडेक्ट होता है क्योंकि यहां पे एसीड की डिपोजिसन वो हटाने के काम करता है आप मैल्टी बिटा में बीटा डोग भी दे सकते हैं ओमेगा फ्री कैप्सूल जरूर देना आज के बाद और्थोड़क के साथ ओमेगा फ्री कैप्सूल जरूर देना क्योंकि 60 परसेंट रीजन लोग की फैटी एसीड की डिपोजिसन हट जाने की वज़़ से क्योंकि ओमेगा 3 एक पार्ट होता है साइनिवल फ्यूड गा और उसके वज़से बहुत सारे लोग के ऐसे कही लोग आपने देखा कि और्थोडोग के बाउजूद भी रिजल्ट नहीं आया दो मेना तीन मेना के बाद तो अभी तक हम उनको ये बता देते थे कि भाई आप नहीं हो सकता कोई नहीं आप दूसरा कुछ कर लो अभी आप उन लोग की रिजल्ट को बढ़ा सकते हैं ओमेगा 3 कैपसूल के थुरू तो आपको ऐसे सप्लिमेंट दोनों टाइम एके कैपसूल की एडवाइस आप जरूर करें ओमेगा 3 कैपसूल समझ में आ गया इससे रिजल्ट आपके बहुत जादा बढ़ जाएंगे और बहुत जादा अगर किसी को दर्द होता है जो बिल्कुल असानी है दर्द है जो अभी आपके और्फो डोग लेके तुछ दिन वेट नहीं कर सकता है तो नॉर्मल दर्द को सही करने के लिए अपने पास दो प्रोड़क्ट है जोइन क्रेटर वाइल और जोइन क्रेटर जेल तो आपको बहुत जादा अगर दर्द हो तो जोइन क्रेटर वाइल और जोइन क्रेटर जेल देना है joint crater while हाथ में लेके जहाँ गुटना है वहाँ पे लगाना है जो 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 से malis नहीं करना है वह ऐसी jail जो है वो लगाना है इसकी malis नहीं करनी होती है clear समझ मारा है कहें भी दर्दो माथा में दर्दो joint crater while आप यूज करवा दीजे गुटने में दर्द वो, ज्वाइंड ग्रेटर वाइल लगा दिए, सर्दी खांसी जुगाम बच्चे को quick response है यह तो ज्वाइंड ग्रेटर वाइल सिरी में लगा दिए, नाकों में लगा दिए और सीने पे मालिस कर देते हैं छोड़ी-जोड़े कमेंट करते हैं और्फोटोग आगर आप देते हैं तो और्फोटोग के साथ कुछ प्रिकॉर्सन है जो आपको देना बहुत ज़्यादा जरूरी है जयजाइट बहुत काम करता है इस केस में कई लोग की केस ये आरには कि सर्मेने चार महिना यह त्रिजल्ट निया अच्छा कई बर ऐसा भी होता है एक तैन किससार यूथ है debe persona ॹछ कि वार tu b आपके खाने पीने में अगर बहुत ज़्यादा विटामिन की कमी है 100% आपको गुटने का दर्द हो जाए कई लोग बोलते हैं कि सब्सक्राइब को खूब दूद पीते हैं तो केवल दूद पीने से गुटने का दर्द सही हो जाए यह जरूरी नहीं है कुछ जो आपको डाइट चाल जो फॉलो करने के लिए उनको बताना होता है यह जरूर आप ध्यान में रखिए कि सामने वाला बाइलेंस डाइट इस्तमाल जरूर करें नहीं करता है तो आपना दो तिन प्रोडेक्ट उसको जरूर दीजे जैसे मोरिंगा हो गया आप जरूर बहुत अच्छा रिजन्ट आजएगा जो मोरी डोग हमारे पास है आप ऐसे सप्लिमेंटरी उसको खाने के लिए दे सकते हैं बीटा डोग दे सकते हैं जिससे विटामिन्स मिलता है यह जो छोड़ी चीजे हैं इसे रिजल्ट आपकी बढ़ जाती है खटा खाने के लिए खटा बिल्कुल नहीं खाना है आप सप्लिमेंट में ओमेगा थ्री कैप्सूल की मैंने अभी बात बोली है वो आप दे दीजे बहुत अच्छा रहेगा और और और्फोड़क का कोई भी है तो उसको आप बोलिए कि अपनी सुबह में मॉर्निंग वाक जरूर करें थोड़ अगर थंडर व्लाज देते हैं तो खाने के बार 20 मिल दूद के साथ और कई लोग ऐसे बोलते हैं कि और्फोड़क वाली को मिल्क प्रोड़क्ट यूज नहीं करना चाहिए यह भ्रांतिया है मिल्क प्रोड़क्ट यूज नहीं कर सकते हैं नहीं करेंगे दूद, मठा, चा जाद से जाद से जाद से यूज करवाएं रिजल्ट बहुत अच्छा हैगा, प्लीर है?